नमस्कार, आईए सुनते हैं हिंदी साहिती की सुप्रसिध लेके का पवित्रा अगरवाल द्वारा लिखी हुई कहानी, शुब चिन्तक आफिस से लौटकर पूरे घर में चक्कर लगा आई, किन्तो रीना टीना कहीं नजर नहीं आई, तो मम्मी जी से पूछा मम्मी जी, रीना टीना कहा है, अपने ताउजी के साथ बाजार गई है, घर में दौनों गुमसमसी बैठी थी, थोड़ा गुम फिर आएंगी तो मन बहल जाएगा राकेश भाई साहब आये हैं, कब आये, दो पहर को आया था, कुछ काम था, काम तो कुछ नहीं है, कह रहा था, कि रभी के न रहने से यहां की चिंता लगी रहती है तब ही जेट जी के साहर रीना टीना ने खिलकलाते हुए घर में प्रवेश किया, बहुत दिनों बाद उन्हें इतना खुश देखा था रभी के जानने के बाद शायद पहली बार बगख खुलकर हस रही थी, मन को कुछ अच्छा भी लगा मम्मी आज तो बहुत मज़ा आया, ताउजी ने खुब घुमाया, मेरी पसंद की बटरिस्कॉच आइसक्रीम भी खिलाई रीना ने चहकते हुए कहा मम्मी मैंने कोल्ड कॉफी पी और रवा डोसा भी खाया, तीना ने गले में बाहां डालते हुए कहा ठीक है, अब जाकर अपना हुंबब पूरा करो, वरना कल क्लास में सजा मिलेगी भाई साहब, आप अचानक कैसे आगए, सौनु मानु कैसे है ठीक हैं, बस माँ की कमी तो मैं पूरी नहीं कर सकता रवीक के जाने के बाद से अब यहां की चिंता भी लगी रहती है समय बड़ा हरा गए, घर में दो बड़ी होती लड़कियां है, बूरी मा है तुम हो, पर मेल मेंबर कोई नहीं है, बड़ा संभल कर रहने की जरूरत है तुम कहो तुम्हें अपना ट्रांसफर करा कर सौनु मानु के साथ इस शेहर में आ जाओ अरे नहीं भाई साहब, आप हमारे लिए परिशान न हो, एक जगे से उखड़कर कहीं नई जगे जमना आसान नहीं होता सौनु मानु को आपकी हमसे ज़्यादा जरूरत है, उन्हें बार बार वार वहाँ छोड़कर अकेले, आप यहां मत आया करो समय बड़ा बलबान होता है, हमने भी अब रवी के बिना जीना सीख लिया है रात को खाने पर जेट जी ने पूछा, रवी के बीमे के एक लाग रुपे मिल गए होंगे, क्या किया उनका पचास-पचास हिजार रीनना टीनना के नाम बैंक में फिक्स करा दिये हैं घर का खर्चा अपनी तनका से चलाने का प्रियास करूंगी अरे बैंक में कुछ नहीं मिलता, अब तो इंट्रेस्ट और भी कम कर दिया है यदि उस पैसे को कहीं सही जगे ब्याज पर चड़ा दिया जाए, तो तीन प्रतिशत ब्यास तो आराम से मिल जाएगा तुम चाहू तो मुझे दे दो, मेरा एक दोस्त ब्यापार बढ़ाने के लिए भाजार से ब्याज पर पैसा लेने की सोच रहा है विश्वास का आदमी है, पैसा मारे जाने का डर भी नहीं है वह हर महीने जो तीन प्रतिशत ब्यास देगा, वह मैं तुम्हें भेज दिया करूँगा अब तुम्हें फिक्स करा चुकी हूँ तो मैं एक दिन और रुख जाता हूँ, कैंसिल करा कर मुझे दे दो, बच्चियों के काम आएगा बैसी भी रीना पंद्रे वर्ष की तो हो ही गई है इस वर्ष टैंथ पास कहले ही, दो, तिन वर्ष में अच्छा लड़का देखकर इसकी शादी कर देंगे तो एक बोज तो कम होगा, फिर बस टीना रह जाएगी भाई साहब मैं रीना टीना को बोज नहीं समझती, और ना जल्दी शादी करने के पक्ष में हूँ दोनों ही पढ़ने में बहुत अच्छी है रीना को टीचिंग में बहुत रुच्छी है, उसे कम से कम एमें तो कराना ही है आज के समय में लड़कियों में भी आत्मनिर्भर होनी के शमता होना बहुत जरूरी है तुम्हारी बात बिल्कुल सही है, फिर भी समय पर सही मैच मिल जाए तो पढ़ाई पूरी करने के चक्कर में शादी को टालना नहीं चाहिए बढ़ाई तो शादी के बाद भी हो सकती है शादी के बाद कोई नहीं पढ़ता बी ए सेकंड एर के बाद मेरी भी शादी करती गई थी सब नहीं कहा था शादी के बाद थर्डिय कर लेना लेकिन किसी नहीं करने नहीं दिया यदि आज में graduate होती तो इनके office में मुझे एक छोटी सी नौकरी नहीं कहनी पड़ती फिर भी इस नौकरी से बड़ा सहारा मिला है रहने को अपना ये छोटा सा flat भी है वरना मैं क्या करती तब ही तो कह रहा हूँ कि आज कल बैंक में रुपए जमा कराना बेवकूफी है मुझे दे दो मैं ब्याज पर उठवा दूँगा अधिक ब्याज के लालच में पढ़कर कहीं मूल भी न डूप जाए मैं कोई भी खत्रा मोल नहीं लेना चाहती बैंक से भले ही व्याज कम मिलेगा किन्तो धन तो सुरक्षित रहेगा बैंकों में भी धन कहां सुरक्षित है समाचार पत्रों में बैंक घुटालों के समाचा नहीं पड़े क्या पड़े हैं तब ही तो ब्याज दर अच्छी होने को परांत भी मैंने इन कॉपरेटिव बैंकों में धन नहीं डाला राश्ट्रिय कृत बैंकों में धन डाला है जहां धन देने को कह रहा हूँ वहां भी सुरक्षित रहेगा मैं गारंटी लेता हूँ तो मैं मुझ पर तो विश्वास है ना पूछने को दिल करता है कि आपकी गारंटी कौन लेगा आप पर ही तो विश्वास नहीं है किन्तो यह कह नहीं पाई आप पर तो विश्वास है पर अपनी किस्मत पर नहीं है मुझे माफ करें भाई साहब मैं अभी एवडी कैंसल नहीं करना चाहती मा किरन को आप क्यों नहीं समझाती मैं इस परिवार का शुप चिंतक हूँ इनके भले की बात ही कर रहा हूँ देख बेटा यह इसका व्यक्तिकत मामला और अपना भला बुरावा खुद समझती है मैं इस चक्कर में नहीं पढ़ना चाहती मैं भी अब और बहस के मूर में नहीं थी इसलिए वहां से उठा आई किन्तो मन खिन्न हो गया था बच्चों की बज़े से मन की पीड़ा छिपा कर मुस्कराने का अथक प्रियास करती रहती हूँ किन्तो लोगों को यह भी मनजू नहीं है अना अगूत से ये भाई साहब सुफचिन तक होने का ढोंग करते सुझावों का टोकरा उठाई ना जानी क्यूं बार बार आकर यादों की जील में कंकड़ी फैक जाते हैं उनकी असलियत मुस्से छिपी नहीं है उन्हों नहीं जाने कव रेस कोर्स में पैसे लगाने का चसका लग गया था और इसी शौक ने उन्हें बरबाद काय डाला उन्होंने जगे जगे से 10 प्रतिशत ब्याज का लालस दे कर 1000 रुपए का करजा ले रखा था जिसे ना लोटाने पर लोग उनकी जान के पीछे पड़ गए थे नौकरी भी जाते जाते बची थी उसी समय में अपना दुखडा रोकत 10,000 रुपए रवी से भी उधार ले गए थे जो आज तक वापस नहीं किये करज दाताओं से परेशान होकर वो अपनी पतनी को बीहर से 1,000,000 रुपए लाने के लिए यातनाय देने लगे थे उन्होंने साफ मना कर दिया था कि मैं रिटायट पिता से उनके जीने का सहारा नहीं चीन सकती पती द्वारा प्रदत परेशानियों के जंगल में फसी जिठानी जीने आत्मत्या की रुप में मुक्ती का मार्क तलाश लिया था बच्चों का मोह भी उन्हें नहीं रोख पाया था इन भूली विसरी बातों के याद आने से मेरे मन में नफरतों के कैक्टस फिर उगने लगे हैं मैं समझ गई हूं कि उनका यूं बार बार आना भाई के परिवार से मोह नहीं है इस संकट के समय में भी विश्वासों की आड लेकर वाच छलने ही आये हैं मुझे किसी साजिश की पूँ आने लगी है किसी तरह उनके आने पर रोख लगानी होगी पर कैसे मैं ममी जी के पास जाने को अपने कमरे से बाहा निकली थी कि भाई साहब की आवाज सुनकर वहीं ठेटक कर खड़ी हो गई वो धीमी आवाज में कह रहे थे मा मैं देख रहा हूँ इदा किरन में बहुत बतलाब आया है बहुत चालक हो गई है काम पर तो जाती ही है कभी कोई भागया तो हो सकता है आगे पीछे शादी भी कर ले फिर तुम्हारा क्या होगा रवी के रुपयों पर कुछ हक तो तुम्हारा भी है मा कुछ रुपय तो मैं अपने नाम भी करा लेने चाहिए थे क्यूं क्या मेरे प्रतिस सारा फर्ज रवी का ही था तेरा कुछ नहीं है क्या मैं तेरी मा नहीं हूँ यदि उसने दूसरी शादी कर भी ली तो मैं तेरे पास आकर रहे लूँगी मुझे रखेगा न यह भी कोई पूछने की बात है पर मैं तो कहना कुछ और चाह रहा था लेकिन आप समझ नहीं पा रही मा मैं सोच रहा था कि आगे पीछे दूसरी शादी तो मुझे को भी करनी है यदि किरन तयार हो जाए तो उससे भी तो हो सकती है मेरे बच्चों को मा मिल जाएगी रीना टीना को बाप मिल जाएगा और घर की जट घर में रहेगी और आप तो जैसे रह रही हैं वैसे ही रहती रहेंगी आज तो तुने अपनी मन की बात मुझे से कर ली पर आगे से मत करना किरन के बारे में कभी ऐसा सोचना भी नहीं ऐसा कभी नहीं होगा अपनी पत्नी को चंद से जीनी नहीं दिया मैं किरन की जिंदी के वरवाद नहीं होने दूँगी तुम मेरी माँ हो की दुश्मन तुम्हें मेरी जराबी चिंता नहीं है पराय घर से आई बहु की इतनी चिंता है मेरी पत्नी को मरे तीन साल हो गए लेकिन तुमने कभी एक बार भी मेरी शादी के बारे में नहीं सोचा क्या मैं तुम्हारा सौतेला बेटा हूँ तेरी शादी करके मैं किसी की जिंदिगे खराब नहीं करना चाहती भले ही तु कोट से छूट गया पर मैं अब भी तुझे बहु का हत्यारा मानती हूँ भले ही तुने हत्या नहीं की किन्तु तेरे जुल्मों ने उसे आत्मत्या की रहा पा खड़ा आवश्य कर दिया था मा बस चुप करो किरन सुनेगी तु मेरे बारे में क्या सूचीगी मुझे नहीं मालम था कि तुम्हारे मन में मेरे लिए इतना जहर भरा है मैं ही पागल हूँ जो अपना काम धंदा और बच्चों को छोड़कर बार-बार यहां तुम सब के हाल चल जानने के लिए भाग कर आता हूँ आगे से मत आना हाल चल जानने के चाहो तो फोन कर लेना भाई साहब की बातां सुनकर मैं आबात रह गई थी उनके मन में पक रही इस खिचड़ी का अंदाजा तो मुझे सपने में भी नहीं था मैं तो बस यही अंदाजा लगा पाई थी कि उनकी नियत धन हड़पने की है पर वह तो बहुत दूर की सोच रहे हैं अच्छा है उनकी असलियत में जान गई हूँ मम्मी जी के प्रते दिल स्रधा से भर उठा कभी वह भी एक जिम्मेदारी लगती थी पर अब उनकी उपस्तिती जेट की तप्ती दो पहर में बर्गत की चांची है भगवान उन्हें लंबी उमर दे भाई साहब को उनकी ओका तो मम्मी जी बतला ही चुकी थी मैंने भाई साहब या मम्मी जी को इसका आभास भी नहीं होने दिया कि मैं उनकी बातें सुन चुपी हूँ मैं चुपचा फुल्टे पाऊं अपने कमरे में लोट आई दोस्तो अभी आप सुन रहे थे पवितरा अगरवाल द्वारे लिखे हुई कहानी शुक चिन तक दोस्तो अम्मीद करती हूँ आपको ये कहानी जरूर पसंद आई होगी मिलते हैं एक और नई कहानी के साथ धन्यवाद